हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू डिजिटल हर्पिंग हैंट्स और मैं आज आपके सामने लाया हूँ एक नया वीडियो कि जिसमें आप सीख सकते हो कि तो आपको पता होगा कि कि आप स्लाइड को numbering कर सकते हो यहां पर तो यहां पर गूगल एक तो सबसे पहले आपको जाना होगा यहां पर इंसेट वाले मैनु में इंसेट मैनु में जैसे जाओं कि आपको नीचे सेकेंड लास दिखाई देगा कि स्लाइड नंबर्स वहां आपको एक बार सिर्फ क्लिक करना है जैसे ही क्लिक करोगे यहां पे आपको दो ऑप्शन्स मिल जाएं कि ऑन एन ओफ तो बाइड डिफल्ट रहता है पर वह डिस्पले नहीं होगा जब तक आप अप्लाइड पे सेलेक्ट नहीं करोगे और यहां पे आप दो ऑप्शन्स है कि अप्लाइड तो सेलेक्टेड जो सेलेक्टेड स्लाइड से उस पे भी आप यह जो स्लाइडिंग नंबर्स है वह आप दे सकते हैं तो यह यहां से मैं first of all apply क्लिक कर देता हूं make sure मैं आपको यहां पर पहले बता देता हूं कि देखो हमारे पास चार स्लाइड है और यहां पर कोई भी सखा पर अभी भी नंबरिंग नहीं दिखाए दे रहे तो यहां पर हम एड कर लेते हैं एक बार इंसेट में जाके बिटम कॉर्णर में आपको यहां पर नमबर वन दिख गयाँ अभी सेकंड स्लाइड पर हम जाके देख लेते हैं सेकंड स्लाइड पर भी यहां पर दिख गया 2 तरड से आपके जो स्लाइडिंग नमबर है वो ऑ्टोमेटिक एड हो गया अभी यह है कि आपके पास एडिया जैसे ही आप apply करोगे आपके slide numbers हाइड हो जाएगे ओके तो इदम easy step है friends अगर आपको यह वीडियो helpful रहा हो तो अभी वीडियो लाइक कर दो और हमारी चैनल को subscribe कर लो ताकि ऐसे आप बहुत सारी वीडियो आप easily देख सके पास सके और आप ऐसे ही सिख सके और आपका जादा टाइम वेस्ट ना हुए और इसलिए मैंने यह learn google slides tutorials करके playlist बनाया है वहाँ पे भी आप मेरी चैनल बे जाके एक बार देख लो तो आपको सब कुछ easily समझ में आ जाएगा थैंक यू सो मच लाइक, कमेंट, सेर और सब्सक्राइब करना पूल ना मत थैंक यू सो मच